लिए प्रेंट्स अभी सुबा के बज़ रहे हैं मतलब साड़े छे बज़ रहे हैं हम जा रहे हैं गाउं तो हम लोग जा रहे हैं गाउं तो हम जा रहे हैं रायपूर तो फ्रेंट्स देखी काफी टाइम से हमारा मतलब चले जा रहा था जाना तो आज जा कि फ्लैन मना है और सुबर सुबर देखे जी दी और बच्चे सब आ गए हैं ये देखो बच्चे भी आ गए हैं बहुत एक्साइटेड है जाने के आज हनुमान जन्ती भी है तो हम स्टार्ट कर रहे हैं यहां से अपनी जर्णी और आपको दिखाते हैं हमारा गाउं तो चली फ्रेंट्स मैंने आज देखी साड़ी बेर करिए क्योंकि गाउं जाना है तो साड़ी ही पहन के जाऊंगी ये देखिए तो चली फ्रेंट्स स्टार्ट करते हैं एक न्यू जर्णी और हमारे साथ देखिए ये मेरे हज़्बन पीछे और इगर ये सब बच्चे हैं तो चली फ्रेंट्स प्यारी की पितरो महराज की पितरो तो अभी देखो हमने यहां पे लिया है फर्स्ट वाला ब्रेक यानि की थोड़ी देर के लिए रूखे है वाश्रूम के लिए और इन्होंने यहां से पैट्रोल भी डलवाना था यह देखो बच्चों की हाला हालो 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 यह दो अंदर तो यह थोड़ी देर के लिए रूखे हैं हलका सा स्ट्रेचिंग हो जाएगी क्यूंकि काफी टाइम हो गया बैठे बैठे हम लोग सुबा से निकले हैं और बस देखिए पैट्रोल फर्माने के बाद अब निकलेंगे हम थोड़ी ही दूर रह चुके थे माई के वालों के साथ और अब हो रहा है सुसुराल कर रहे हैं तो यहां पर शारी देंगे हैं हुआ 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 है तो देखिए यहां पर कितने ब्यूटी फूट मतलब एक दम खेट दिख रहे हैं और बच्चों को देखके तो बहुत ही अच्छा लग रहा था और यह बहुत बड़ी नहर पढ़ती है हमारी गाओं से पहले बहुत सारा पानी है इसमें देखिए तो यह हमारा में गेट ग देखिए तो अब देखिए तो अब हम पहुंच गया है सबसे पहले हमारे गाओं में आने से पहले पढ़ते हैं पीर जी तो वहां पर हम लोग मत्था टेकेंगे और मत्था टेकने के बाद जाएंगे आगे तो मैं दिखा देती हूं आपको देखिए इधर चाहिए कर ले पापा के साथ तंडा देखने आया और अभी गेहूं की मतलब कटाई नहीं हुई है पूरे सारे खेत यहां पर गेहूं के हो रखें और देखिए फ्रेंड्स तो आप लोगों को भी दर्शन कराएं पीर जी के देखिए उसके बाद अभी आगे हम चल इससे स्बसे पहले हम पित रोब जाैंगे तो चलिए फ्रेंड्स आगे कर दिखाते हैं आपको वीडियो तो देखिया सबसे पहले हम लोग यहां पे मत्था डेकेंगे पीर जी के यहांपे तो सबसे पहले मंदिर मतलब गाओं में खुशते ही पीर जी का जो उस्थान है व और बच्चे तो बहुत ही जादा एक्साइटेड हो रहे थे क्योंकि इन लोगों ने ऐसी गलियां घर नहीं देखे होते तो इनको बहुत अच्छा लग था ममी ये वाला घर देखो और ये देखो मामी मतलब बच्चे तीनों ही बहुत खुश थे और बैस देखके तो ऐसे प ये वला व्लॉग बहुत ही अच्छा होने वाला है और मैं इस व्लॉग को मतलब छोटे छोटे पार्ट्स करके डालूंगी जोकि जादा लॉंग वीडियो ना बने तो आगे के पार्ट्स भी आप देखते रहना इस वीडियो के किस तरीके से हमने दर्शन करे क्या करा तो चलिए फ्रेंड्स इस वाले व्लॉग को यही पर एंट करते हूं नेक्स व्लॉग जरूर देखना